नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 11 दिसंबर सोमवार सुबह सवा ग्यारह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान के पूर्व मंत्री भंवर जितेंद्र सिंह ने कहा है कि राजस्थान में रिमोट सीएम बन जाएगा, किसी कमजोर व्यक्ति को चुना जाएगा जो बटन के इशारे पर उठे बैठे। रविवार को पूर्व मंत्री बहरोड में कांग्रेस के चुनाव समीक्षा और कार्यकर्ता सम्मेलन में आए थे। कांग्रेस के चुनाव समीक्षा और कार्यकर्ता सम्मेलन में पूर्व केंद्रीय मंत्री भंवर जितेंद्र सिंह के नेतृत्व में अलवर जिले की विभिन्न विधानसभा क्षेत्रों से कांग्रेस के जीते हुए विधायक शामिल हुए। पूर्व केंद्रीय मंत्री ने कहा कि यह दुर्भाग्यपूर्ण है कि भाजपा में इतने मुख्यमंत्री बने हैं कि वो तय नहीं कर पाते। कांग्रेस में जो विधायक चाहते हैं वही मुख्यमंत्री बनता है। भाजपा में यहाँ ऐसा सीएम बनेगा जो सबसे कमजोर होगा। भारतीय जनता पार्टी के सभी विधायक जयपुर पहुंचना शुरू हो गए हैं। इस बीच bikaner जिले की सभी छह विधायक भी जयपुर पहुंचे हैं। इनमें bikaner पश्चिम के विधायक जेठानंद व्यास जहां पार्टी प्रदेशाध्यक्ष सीपी जोशी से मिले, वहीं कोलायत विधायक अंशुमान सिंह अपने दादा के साथ राज्यपाल से मिलने पहुंचे। bikaner पश्चिम के विधायक व्यास ने शिविर को जयपुर में भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी और संगठन महामंत्री चंद्रशेखर से मुलाकात की। लूणकरणसर विधायक सुमित गोदारा, खाजूवाला विधायक डॉक्टर विश्वनाथ मेघवाल, श्री डूंगरगढ़ विधायक ताराचंद सारस्वत भी जयपुर पहुंच गए हैं। इन विधायकों को जयपुर में कहीं भी एक स्थान पर नहीं रखा गया है, बल्कि सभी अपने अपने स्तर पर रुके हुए हैं। bikaner में हेल्थ डिपार्टमेंट ने रविवार को राष्ट्रीय पल्स पोलियो महाअभियान के तहत पांच वर्ष तक के तीन लाख एक हजार तीन सौ बच्चों को बूथों पर बाईवेलेंट ऑरल पोलियो वैक्सीन की दो बूंद पिलाई। चार लाख छब्बीस हजार पाँच सौ अठारह के लक्ष्य के विरुद्ध सत्तर दशमलव छह चार परसेंट उपलब्धि पहले दिन ही हासिल कर ली गई। अभियान का जिला स्तरीय उद्घाटन एसडीएम जिला अस्पताल पोलियो बूथ पर स्वास्थ्य विभाग bikaner जोन के संयुक्त निदेशक डॉक्टर देवेंद्र चौधरी ने बच्चों को पोलियो ड्रॉप पिलाकर किया। जयपुर से श्री महावीर जी जाते वक्त केंद्रीय उद्योग एवं वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल रविवार शाम को सिद्धपीठ मेहंदीपुर बालाजी धाम पहुंचे, जहां उन्होंने पत्नी के साथ बालाजी दरबार के दर्शन कर विशेष पूजा अर्चना की। मंदिर के पंडितों द्वारा वैदिक मंत्रोच्चार द्वारा पूजा अर्चना करवाई गई। साथ ही पीयूष गोयल ने मंदिर परिसर में बैठकर सुंदरकांड के पाठ भी किए। इस दौरान उन्होंने कहा कि 22 जनवरी को अयोध्या में भगवान राम के मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू सोमवार से दो दिन के उत्तर प्रदेश दौरे पर जाएंगी। राष्ट्रपति सचिवालय से मिली जानकारी के अनुसार राष्ट्रपति 11 दिसंबर को वाराणसी में महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ के 45वें दीक्षांत समारोह में शामिल होंगी। उसी शाम वह लखनऊ में डिवाइन हार्ट फाउंडेशन के 27 साल पूरे होने के समारोह में हिस्सा लेंगी। श्रीमती मुर्मू 12 दिसंबर को भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान लखनऊ के दूसरे दीक्षांत समारोह में भाग लेंगी।
अलवर सदर थाना इलाके के चिकानी में सनसनीखेज मामला सामने आया है। पुलिस चौकी के सामने टेलर की दुकान चलाने वाले एक बुजुर्ग को पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया नाम से डाक जरिए धमकी भरा पत्र भेजा गया है, जिसमें लिखा है कि इन दुकानों को 31 दिसंबर तक खाली करो, वरना एक रात में बम से सब नष्ट कर दूंगा। बुजुर्ग ने पुलिस को ये धमकी भरा पत्र सौंपते हुए एफआईआर दर्ज कराई है। घटना का पता चलते ही पुलिस भी अलर्ट हो गई है और जांच में जुट गई है। उल्लेखनीय है कि पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया संगठन भारत में प्रतिबंधित है। राजस्थान में बीजेपी को बहुमत मिलने के बाद सीएम फेस को लेकर चर्चा का दौर जारी है। जयपुर से लेकर दिल्ली तक लगातार बैठकें हो रही हैं। इस बीच सवाई माधोपुर से नवनिर्वाचित विधायक किरोड़ी लाल मीणा को कांग्रेस विधायक ने मुख्यमंत्री बनाने की मांग की है। इतना ही नहीं, कांग्रेस विधायक रामकेश मीणा ने पीएम मोदी को इस लिए पत्र भी लिखा है। गंगापुर सिटी से कांग्रेस विधायक रामकेश मीणा ने पत्र में लिखा, राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी को विधानसभा चुनाव 2023 में स्पष्ट बहुमत प्राप्त हुआ है, जिसमें राजस्थान के आदिवासी मीणा समाज व सर्व समाज के कद्दावर नेता डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा जी, जिनका कई दशकों से भारतीय जनता पार्टी के संगठन को आगे बढ़ाने में बहुत योगदान रहा है। इसी क्रम में राजस्थान आदिवासी मीणा सेवा संघ एवं संपूर्ण मीणा समाज का आपसे विनम्र अनुरोध है कि डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा जी को राजस्थान का मुख्यमंत्री नियुक्त कर संपूर्ण आदिवासी समाज को अनुग्रहित करें। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय होंगे। रविवार को रायपुर में हुई बीजेपी विधायक दल की बैठक में उनके नाम पर मोहर लगी। राजनीति में विष्णुदेव साय साफ सुथरी छवि और लंबी राजनीतिक पारी खेलने वाले बड़े आदिवासी चेहरा है। विष्णुदेव साय के नाम को बंद लिफाफे में लेकर पर्यवेक्षक झारखंड के पूर्व सीएम अर्जुन मुंडा, केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल और दुष्यंत कुमार गौतम आए थे। साय ने कुनकुरी विधानसभा सीट से चुनाव जीता है। चुनाव प्रचार के दौरान केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने जनता से कहा था कि आप इन्हें विधायक बनाओ, हम बड़ा आदमी बना देंगे। बता दें कि विधानसभा चुनाव में भाजपा को आदिवासी क्षेत्रों में अब तक की सबसे बड़ी जीत मिली है। सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स ने रविवार को मुंबई एयरपोर्ट पर दो करोड़ पैंतालीस लाख रुपए की हेरोइन पकड़ी है। यह ड्रग्स एक विदेशी महिला लेकर जा रही थी। सीआईएसएफ के मुताबिक जब्त की गई हेरोइन 350 ग्राम है। आरोपी महिला को कस्टम अधिकारियों को सौंप दिया गया है। आगे की जांच जारी है। राजस्थान में एग्जिट पोलों ने विधानसभा चुनाव में सत्ताधारी दल कांग्रेस और भाजपा के बीच नजदीकी मुकाबला बता रहे थे, लेकिन अब नतीजे आए तो भाजपा ने पूर्ण बहुमत के साथ पांच साल बाद वापसी की और प्रदेश में रिवाज नहीं बदला। उधर मतदान को लेकर आम से लेकर सरकारी कर्मचारियों ने खूब मतदान किया। सरकारी मुलाजिमों ने डाक मतपत्र से वोट डाले। विधानसभा चुनाव में डाक मत सबसे पहले गिने, जिसमें सर्वाधिक मत सत्ताधारी दल कांग्रेस को तीन हजार नवासी मत मिले, जबकि भाजपा को 631 मत कम मिले। भाजपा सरकारी कार्मिकों के 2448 मत प्राप्त करने में सफल रही।
डाक मत पत्र के लिहाज से सरकारी कार्मिकों का रुख सत्ताधारी दल के तरफ दिखा, लेकिन नतीजे आए तो विपक्षी दल भाजपा की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। अब सरकार बदलते देख कई अधिकारियों और कर्मचारियों को चिंता में डाल दिया। उन्हें डर तबादले का सता रहा है कि कईयों ने तो अभी से ही जुगाड़ लगाना शुरू कर दिया। सर्दी की दस्तक के साथ ही झुंझुनू शहर में तिल, गुड़ और मूंगफली से बनी खाद्य वस्तुओं की दुकानें सज गई हैं। सर्दी से बचाव के लिए लोग तिल व गुड़ का अधिक उपयोग करते हैं। दुकानों पर गजक, तिल पापड़ी, तिल लड्डू, रेवड़ी, मूंगफली गोला, मूंगफली खजूर इत्यादि सर्दी के मेवे की बिक्री प्रारंभ हो गई है। सर्दी बढ़ने के साथ साथ इनकी बिक्री में भी इजाफा होने लगा है। तिल, गुड़ व मूंगफली से बनने वाली खाद्य वस्तुओं की खूब बिक्री हो रही है। साथ ही मकर संक्रांति के अवसर पर तिल व गुड़ से बनी खाद्य वस्तुओं की विशेष परंपरा है। घर घर में उपयोग के साथ लोग मकर संक्रांति पर दान पुण्य के लिए तिल, गुड़ और मूंगफली से बनी वस्तुओं का विशेष रूप से दान पुण्य करते हैं। राजस्थान में रोडवेज बसों में पैनिक बटन लगाने की प्रक्रिया जल्द शुरू कर दी जाएगी। जयपुर स्थित रोडवेज मुख्यालय ने इसकी योजना बना ली है। रोडवेज बस डिपो के चीफ मैनेजर राकेश गढ़वाल ने बताया कि बसों में पैनिक बटन लगाने की प्रक्रिया जल्द शुरू कर दी जाएगी। पैनिक बटन दबाने के साथ ही कंट्रोलिंग कमांड सेंटर पर गाड़ी का नंबर और लोकेशन एक साथ नजर आएगी। गलती से यह बटन दबने पर कंट्रोलिंग कमांड सेंटर शिकायत को वेरीफाई करेगा। इसके बाद एक्शन उठाया जाएगा, जिससे परिवहन निगम को काफी फायदा होगा। जोधपुर के काली बेरी में बन रहे अक्षरधाम मंदिर का पैंसठ फीसदी काम पूरा हो गया है। रविवार को निर्माणाधीन मंदिर के प्रथम तल पर रविवार को स्तंभों को स्थापित किया गया। इस दौरान 1500 यजमान ने एक साथ पूजा की। बड़ी बात यह है कि यह देश का पहला ऐसा अक्षरधाम मंदिर है जिसमें जोधपुरी पत्थर का इस्तेमाल किया जा रहा है। देश में करीब 150 अक्षरधाम मंदिर हैं। सभी मंदिरों में बंशी, पहाड़पुर और मकराना के मार्बल का उपयोग हुआ है। जोधपुर के कालीबेरी में पहला ऐसा मंदिर बन रहा है जिसमें केवल जोधपुर का पत्थर ही काम में लिया जा रहा है। जोधपुर आर्थराइटिस दर्द और बुखार में काम आने वाली मेफ्टाल दवा को लेकर इंडियन फार्माकोपिया कमीशन आईपीसी ने एक अलर्ट जारी किया है, जिसमें यह कहा गया है कि एसिड साइड इफेक्ट क्रिएट करता है। खास बात यह है कि जोधपुर में यह दवा एक दिन में करीब एक करोड़ की बिक जाती है। इस अलर्ट के असर को लेकर अधिकांश डॉक्टर्स के पास औपचारिक रूप से यह अलर्ट नहीं पहुंचा, लेकिन उन्हें पिछले तीन चार दिन में अलग-अलग सोर्स से इसकी जानकारी मिली है। आयोग ने जारी अलर्ट में कहा कि pharmacovigilance programme of India database के अनुकूल दवा ड्रेस सिंड्रोम का पता चला है। इस ड्रेस सिंड्रोम के कारण गंभीर एलर्जी हो सकती है, जिसके कारण त्वचा पर लाल दाग, बुखार, चकत्ता और लिम्फेडेनोपैथी जैसी शिकायत हो सकती है। यह दिक्कत दो से आठ सप्ताह के बीच हो सकती है।
टोंक जिले में बीसलपुर बांध पर्यटन हब बन सकता है। मानसून सत्र में यहां प्रदेश भर से सैलानी आते हैं, लेकिन उन्हें बीसलपुर बांध के अलावा अन्य कुछ नजर नहीं आता, जबकि प्रशासन इस पर ध्यान देकर यहां पर्यटकों को लुभा सकता है। सबसे बड़ी पेयजल परियोजना के साथ ही राज्य की लाइफलाइन कही जाने वाली बीसलपुर बांध स्थल पर अब तक सभी सरकारों की नजर सिर्फ पेयजल तक सिमट कर रह गई है। यहाँ पर्यटन विकास के लिए कई स्थान में प्राकृतिक धरातल होने के बाद भी पर्यटन विकास को दरकिनार किया गया है, जिससे यहाँ पर्यटक आते तो हैं मगर असुविधाओं को लेकर दोबारा मुंह तक नहीं दिखाते हैं। राष्ट्रीय राजमार्ग से बीसलपुर बांध स्थल तक पहुंचने के लिए सुगम सड़क मार्ग तक नहीं है, जिसके कारण पर्यटकों को गड्ढों से भरे मार्ग से गुजरना पड़ता है। कई पर्यटकों के वाहन बीच रास्ते में खराब हो जाते हैं। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।